हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ ये डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ। बहुत प्यारा और बहुत छोटा छोटा डिज़ाइन है ये, जिसको आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, जेंट्स स्वेटर में, लेडीज़ कार्डिगन में या बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को आप डाल सकते हैं। बहुत ही इजी है इसको बनाना और ये चार सिलाइयों का डिज़ाइन है फ्रेंड्स, और किसी भी वूल पे आप इस डिज़ाइन को सेट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें टू के मल्टीपल में फंदे चाहिए, यानी दो के मल्टीपल में हमें फंदे चाहिए। तो आप ऐसे करके डाल, टू प्लस टू करके फंदे यहाँ पे डालें, दो प्लस दो प्लस करके, और आपका ये डिज़ाइन जो है बिल्कुल सही आ जाएगा आपके प्रोजेक्ट में। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको बनाना शुरू करते हैं। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और उसके साथ जो घंटे का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने देखिए ये बारह फंदे यहाँ पे लिए हुए हैं, दो के गुणा से ही ये फंदे लिए हैं, टू प्लस टू करके। तो इस पे हम यहाँ पे डिज़ाइन जो है अपना बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे देखिए पहली सिलाई है डिज़ाइन की और सीधी साइड से है। तो ये पहले फंदे को हमने ऐसे स्लिप किया, उसके बाद हम आगे के दो फंदे जो हैं उनको सीधा बुनेंगे, एक दो, उसके बाद धागा अपनी तरफ को करेंगे। अब अगले दो फंदे जो हैं उनको हमने यहाँ पे देखिए धागे को अपनी साइड करते हुए अगले फंदे को ऐसे सीधे बुनना है। फिर उसके बाद यहाँ पे एक फंदा और सीधा बुनना है। तो ये हमने एक जाली डाली और दो फंदे यहाँ पे सीधे बुने। अब ये जो हमने धागा लपेटा है जिसकी हमने जाली डाली उसको उठाएंगे और इन दो फंदों के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। फिर आगे के दो फंदे जो हैं उनको फिर से सिंपल ऐसे सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी तरफ को करेंगे और यहाँ पर फिर से जाली डालते हुए दो फंदे सीधे बुनेंगे, तो एक और ये दो। फिर यहाँ पर ये जो जाली हमने डाली वही रिपीट करते जाएंगे हम, जो हमने पीछे रिपीट किया है ऐसे इन दो फंदों के ऊपर से इसको पास कर देंगे। आगे के दो फंदे हम सीधे बुनेंगे और जो एज स्टिच है हमारा उसको हमने ऐसे सीधा बुन लेना है। तो ये हमारी डिज़ाइन की पहली सिलाई ख़त्म हो जाती है। फ्रेंड्स देखिए इसकी उल्टी साइड पे हैं, तो उल्टी साइड पे पहले फंदे को स्लिप करना है। ये डिज़ाइन की दूसरी सिलाई है और सारे फंदे आगे हमने सी उल्टे बुन देने हैं। यहाँ पे सारे फंदे इसी तरह से उल्टे उल्टे बुन देने हैं। तो ये डिज़ाइन डालोगे ना फ्रेंड्स तो आपकी स्वेटर जो है ना बहुत जल्दी बन जाएगी, क्योंकि बैक साइड पे हमारा कुछ भी करने का नहीं होता ना, सीधे सीधे उल्टे उल्टे फंदे ऐसे बनाने हैं, बस उनको कुछ करना नहीं है, तो स्वेटर बहुत जल्दी बन जाता है। ये देखिए उल्टी साइड पे पूरी सिलाई हमारी उल्टी हो गई। अब आ जाते हैं सीधी साइड पे और इसकी डिज़ाइन की तीसरी सिलाई पे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स पहले फंदे को हमने इस तरह से स्लिप किया, और उसके बाद धागे को अपनी तरफ को किया और अब हमने जाली पहले डालनी है, यहाँ पर पहले दो फंदों के साथ डालनी है। तो पहले फंदे को बुनते हुए ही हम यहाँ पे इस धागे से जाली यहाँ पे बना लेंगे और दूसरे फंदे को ऐसे बुन लेंगे। तो दो फंदे सीधे बुने और एक हमने यहाँ पे जाली डाली। ये जो यहाँ पे जाली है फ्रेंड्स, इसको अब हमने इस तरह से उठाना है और इन दो फंदों के ऊपर से ऐसे पास कर देना है इस तरीके से। देखिए अब आगे के हमने पहले देखिए इन फंदों के ऊपर जो आगे के दो फंदे हैं ना, इनके ऊपर हमने जाली को पास किया था। अब हमने इन फंदों को ऐसे सिंपल बुन लेना है। ये देखिए अब धागे को आगे करना है। अब ये जो दो फंदे आगे वाले हैं इनके ऊपर से हम ऐसे जाली डालेंगे इस तरह से, धागे को घुमा के लेंगे और दो फंदे सीधे बुन देंगे। अब इस जाली को, इस जो घुमाया हुआ धागा इसको उठाएंगे और इन दोनों फंदों के ऊपर से हमने ऐसे इनको घुमा के ले लेना है। अब आगे के दो फंदे जो हैं उनको हमने इस तरह से सीधा बुन देना है। अब फिर धागे को अपनी तरफ करना है और आगे के दो फंदों को इस तरह से जाली डालते हुए दो को सीधा बुन देना है। अब ये जो जाली वाला फंदा बना है इसको ऊपर से ऐसे पास करते हुए ऐसे छोड़ देना है। ध्यान रखिएगा ये फंदा यहाँ पे बीच में नहीं छूटना चाहिए, नहीं तो फंदे बढ़ जाएंगे आपके। तो जाली भी डल बीच में यहाँ पे एक होल हो जाएगा जाली से, तो ऐसे नहीं करना, आपने ऊपर से पास कर देना है। तो इसी तरह से हमने इनको ये दो चार तीन सिलाइयाँ हमारी हो गई। अब चौथी सिलाई जो है वो बिल्कुल यहाँ पे उल्टी ही है। पहले फंदे को स्लिप करते हुए सारी सिलाई हमने उल्टी उल्टी बना लेनी है। ये देखिए इसी तरह से इस डिज़ाइन को आप जेंट्स स्वेटर में भी डालेंगे ना तो बहुत अच्छा लगेगा। और कोई भी बच्चों का प्रोजेक्ट होगा, बच्चों के सेट होंगे, उनमें भी आप इस डिज़ाइन को डालेंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो आप इस डिज़ाइन को ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। और जब आप इन्हीं को बार बार बनाते चले जाएंगे ना, इन्हीं सिलाइयों को बार बार बनाते चले जाएंगे तो आपका डिज़ाइन जो है वो ऐसा दिखेगा। ये देखिए अब आप इसको किसी भी ऊन पे बनाइए, ऐसा ही खूबसूरत लगेगा ये इसी तरह से। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। और वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं एक और वीडियो में जल्दी ही। Thank you.